Welcome guys, आपका फिर स्वागत है एक नई क्लास के साथ, और जिसमें आज हम बात करने वाले हैं एक विशेष टॉपिक के बारे में, जिसको आप यहाँ पर देख ही सकते हो, फसलों से संबंधित महत्वपूर्ण क्रियाएँ, या फिर जिसे आप बोल सकते हो agriculture जो प्रैक्टिसेस होती है, याद रखिएगा। ओके, तो इन टर्मिनोलॉजी के बारे में हम जानेंगे। अब याद रखिए यहाँ से कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सबसे पहले उसके बारे में डिस्कस करेंगे, उसके बाद में हम देखेंगे कि याद रखिएगा ये होती क्या है। ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हो एरोइंग है, काफ़ी बार आपको एग्जाम में पूछी गई है। तो ये किससे संबंधित है, याद रखिए सबसे पहले आपको पता होना चाहिए गन्ने से संबंधित है। अब ये होती क्या है ये भी आपको पता होना चाहिए। तो एरोइंग होती क्या है, ठीक है, तो गन्ने में याद रखिएगा जो पुष्क्रम लगता है, पुष्क्रम को इंग्लिश में बोला जाता है, याद रखिएगा इन्फ्लोरेंस। क्या बोला जाता है, इन्फ्लोरेसेंस। ठीक है, तो जो पुष्क्रम निकलता है इस क्रिया को क्या बोला जाता है, याद रखिए एरोइंग। वैसे याद रखना इसके पुष्क्रम क्या कहलाता है, गन्ने का पुष्पक्रम क्या कहलाता है, एरो कहलाता है। क्या कहलाता है, एरो कहलाता है। ठीक है, तो डायरेक्ट आपको पूछा जाता है कि एरो का संबंध किससे है, तो गन्ने से संबंधित है, शुगर केन से संबंधित है। और एरोइंग होती क्या है, याद रखिएगा कि पुष्पक्रम का निकलना, पुष्पक्रम का निकलना ही क्या कहलाता है, एरोइंग कहलाता है। क्लियर। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर बात करेंगे कि पडलिंग और बुशनिंग। याद रखें बुशनिंग एक नई टर्म है और ये क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है। ये किस में अपनाई जाती है, धान में अपनाई जाती है। पडलिंग तो आप जानते ही होंगे, ये धान में ही अपनाई जाती है, याद रखिएगा दोनों ही क्रियाएं। लेकिन पडलिंग सबसे पहले तो होती क्या है, पडलिंग में याद रखिए एक पडलर यंत्र का प्रयोग किया जाता है। किसका यूज़ किया जाता है, पडलर यंत्र का प्रयोग किया जाता है। इससे क्या किया जाता है, याद रखिएगा जो मृदा की कठोर सतह होती है, मृदा की जो कठोर सतह होती है, तो इसको क्या किया जाता है, याद रखिए इसको ब्रेक किया जाता है, तोड़ा जाता है। जैसे कि मान लीजिए ये हमारी सतह है, तो यहाँ पर कठोर परत अगर मान लीजिए ऐसी आ रही है, तो इस कठोर परत को तोड़ना ही क्या कहलाता है, याद रखिएगा पडलिंग कहलाता है। और ये किसकी यंत्र की सहायता से की जाती है, पडलर यंत्र की सहायता से तोड़ा जाता है। किसको, कठोर सतह को। ठीक है, ये क्वेश्चन आपका क्लियर होता है। पडलिंग किस में की जाती है, धान में की जाती है। किस यंत्र की सहायता से की जाती है, पडलर यंत्र की सहायता से की जाती है। कैसे की जाती है, इसमें मृदा की कठोर सतह को तोड़ा जाता है। ठीक है, अब अगर बात करूँ यहाँ पर मैं बुशनिंग की, तो बुशनिंग एक नई टर्म है, याद रखिएगा, इसको ध्यान से सुनना। तो बुशनिंग होती क्या है, तो जैसे कि मान लीजिए धान का फील्ड है, यहाँ पर आपकी क्रॉप्स उग रही है, तो इसमें क्या आकर मान लीजिए कुछ वीड्स भी उग जाते हैं। आपने देखा होगा हर एक वीड तो होते ही है, कोई सा भी आपका खेत है, कोई सी भी आपकी फसल है, लेकिन वीड तो उसमें लगने ही वाला है। तो ये जो वीड लगते हैं, याद रखिएगा, इनको क्रॉस प्लो मतलब क्रॉस हल चलाकर क्या कर देना, इनको निकालना ही बुशनिंग कहलाता है। याद रखना कि धान की फसल में से क्रॉस हल चलाकर खरपतवारों को निकालना क्या कहलाता है, बुशनिंग कहलाता है। मेरे साथ रिपीट कीजिए कि धान के खेत में से खरपतवारों को क्रॉस हल चलाकर खरपतवारों को निकालना ही क्या कहलाता है, बुशनिंग कहलाता है। क्लियर। चलिए, दोनों टर्म आपको I think याद हो गई होगी। तो चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की ओर।
अंधी गुड़ाई। अब इसको तो आप ऐसे जानते ही होंगे कि अंधी गुड़ाई याद रखिए गन्ने में तो की ही जाती है, गन्ने में तो आप लगभग 90% यहाँ पर होंगे स्टूडेंट जो कि जानते हैं, लेकिन याद रखना इसका संबंध उन सभी फसलों से होता है, उन सभी फसलों से होता है, स्पेशल कोई गन्ना नहीं है, ठीक है। गन्ना तो आपको वैसे याद रखना ही है, लेकिन स्पेशल तो कोई गन्ना है नहीं कि उसी में ये क्रिया की जाती है। ओके, ये सभी क्रॉप्स में की जा सकती है जिनमें ज़रूरत है। इसको इंग्लिश में बोलते हैं याद रखिए ब्लाइंड होइंग। क्या बोलते हैं? Blind hoeing. डायरेक्ट आपको इंग्लिश में भी पूछ लेता है, हिंदी में भी ये इंग्लिश में ही लिख देता है, मतलब हिंदी में आपको लिख देगा ब्लाइंड होइंग किसे कहते हैं या फिर इसका संबंध किससे होता है, किसका, ब्लाइंड होइंग का संबंध किससे होता है, तो आपको वहाँ पर बताना याद रखिए इसका संबंध होता है गन्ने से होता है। लेकिन इसके साथ साथ आपको ध्यान रखना है, जैसे कि मान लीजिए आलू है, इसमें भी क्या की जाती है, अंधी गुड़ाई की जाती है। या फिर आप ऐसे मान सकते हो जो भी कंद वाली फसल है, जो भी कंद वाली फसल है उन सभी में याद रखिएगा ब्लाइंड होइंग की जाती है, ये याद रखेंगे। चलिए दोनों को याद रखना, ब्लाइंड होइंग या अंधी गुड़ाई का संबंध गन्ने से है, इसके साथ साथ आलू है या फिर कंद वाली फसलें हैं उनमें भी ब्लाइंड होइंग क्रिया अपनाई जा सकती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट इसे यहाँ पर बात करेंगे क्यूरिंग। अब क्यूरिंग क्या होती है, जिसे याद रखिए आप रचाई भी बोल सकते हो, क्या रचाई जिसे आप बोल सकते हो। ओके, तो इसमें क्या करते हैं सबसे पहले ये जानते हैं। तो क्यूरिंग में याद रखिएगा, जैसे कि मान लीजिए कपास है, तंबाकू है, प्याज है, लहसुन है। ओके, तो प्याज में हम याद रखिएगा एक देसी लैंग्वेज में अगर आप देखना चाहोगे तो प्याज क्या होता है, हल्की उसमें नमी रहती है। क्या होती है प्याज की, जब हम मान लीजिए उनकी खुदाई वगैरह करते हैं, ओके, तो उसमें क्या होती है, हल्की नमी की मात्रा ज़्यादा रहती है, जो कि अगर मान लीजिए हम डायरेक्ट उसको रख देते हैं, मतलब अगर ज़्यादा नमी रहती है, अगर हम उसे भंडारण कर देंगे तो उससे क्या होगा याद रखिएगा, उस पर रोग लगने की संभावना ज़्यादा हो जाएगी। तो इससे बचने के लिए हम क्या करते हैं कि जब हम प्याज की खुदाई करते हैं तो क्या करते हैं, हमारा जो खेत होता है, हमारा जो फील्ड होता है, वहाँ पर उसे हम कुछ टाइम के लिए रख देते हैं, खुले में छोड़ देते हैं, मतलब निकाल के। तो उससे क्या होगा याद रखिए, वो थोड़े से सूख जाते हैं। क्या हो जाते हैं, थोड़े से सूख जाते हैं। तो ये सुखाने की जो हम क्रिया कर रहे हैं खेत में ही या फिर घर पर ला के भी हम सुखा सकते हैं, मतलब सुखा रहे हैं, चाहे वो घर पर या फील्ड पर, ठीक है। तो फील्ड को तो हम कहते हैं प्राइमरी क्या ड्राइंग भी आप बोल सकते हो, या फिर प्री कूलिंग जिसे आप बोल सकते हो एक तरीके से। वैसे प्री कूलिंग यहाँ पर यूज़ नहीं होगा, लेकिन समझने के तौर पर आप मान सकते हो। प्री कूलिंग का मतलब होता है ठंडा करना, लेकिन यहाँ पर हम ठंडा तो करते ही नहीं है। यहाँ पर हम क्या करते हैं, जो नमी है उसको निकालते हैं, ठीक है, मतलब सुखाते हैं। तो ये खेत में भी किया जा सकता है, ये घर पर भी किया जा सकता है, ठीक है। तो ये नमी हम जो निकाल रहे हैं, इसी क्रिया को ही तो हम बोलते हैं रचाई। इसी प्रकार से अगर मैं बात करूँ जैसे कि तंबाकू, तो तंबाकू पत्तियों में क्या होता है याद रखिएगा, निकोटीन की मात्रा है, उसे संतुलित करने के लिए हम क्या करते हैं, जैसे कि आपने विधि पढ़ी होगी तंबाकू में रचाई की, ठीक है, जैसे कि मान लीजिए सूर्य से भी किया जाता है, धुएँ से भी किया जाता है, आग से भी किया जाता है और हवा से भी किया जाता है। तो यहाँ पर हम समझने के लिए यूज़ करेंगे हवा का।
तंबाकू में क्या होता है याद रखिएगा, तीन चार मेथड है, तो हम समझेंगे हवा के माध्यम से। तो हवा, हवा के माध्यम से क्या किया जाता है, जो उसकी याद रखिए पत्तियों को सुखाया जाता है। ओके, तो ये जो भी क्रिया होती है, जैसे कि लहसुन में भी इसे हम अपना सकते हैं, कपास में भी इसे हम अपनाते हैं, तो ये क्रिया ही क्या कहलाती है, क्यूरिंग कहलाती है, जिसे हम रचाई कहते हैं। मतलब जब हम उसको डायरेक्ट या तो कट करते हैं या फिर जब उसकी हम डिगिंग करते हैं, खुदाई करते हैं, तो वो कंजप्शन नहीं किया जा सकता, लेकिन उसको हम कुछ टाइम सुखाते हैं, उसके बाद में हम उसका कंजप्शन कर सकते हैं, उपभोग कर सकते हैं। तो उसी क्रिया को क्या बोला जाता है, क्यूरिंग बोला जाता है। ठीक है, बेशक यहाँ पर टाइम लग रहा है, लेकिन हर एक पॉइंट आपका कवर हो, इसलिए इस टॉपिक को थोड़ा सा हम अच्छे से समझेंगे, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है। ठीक है, बेशक आपका यहाँ पर पाँच मिनट की जगह दस मिनट लग जाए, लेकिन आपको यहाँ से कुछ सीखने को मिले। ठीक है, वही हमारा टारगेट है, नहीं तो टाइम बर्बाद तो वैसे भी आप करते ही हो, बहुत सारे टीवीज़ वगैरह देखते ही होंगे या फिर मूवीज़ देखते हो, लेकिन सब कुछ करो यार, कौन मना कर रहा है, लेकिन जब भी पढ़ो अच्छे से मानो। ठीक है, जब भी पढ़ो अच्छे माइंड को कंसंट्रेट करके पढ़ो, ताकि आपका जितना भी आप पढ़ रहे हो वो अच्छे से याद हो जाए। ठीक है, कुछ भी करो, अगर मान लीजिए आप छः से आठ घंटे भी डेली पढ़ रहे हो ना, इनफ है, कोई ज़रूरी नहीं है कि आप पूरे बारह घंटे पढ़ो या फिर और ज़्यादा पढ़ो, इतना तो कोई नहीं पढ़ता है। कहने की बात है सभी, आपकी कोई ऐसी एग्ज़ाम्स नहीं है जिसमें आपको पढ़ने की ज़रूरत है कि बारह से चौबीस घंटे हम पढ़े, तो ऐसी कोई एग्ज़ाम्स है नहीं। ठीक है, नॉर्मली अगर आप अगर रेगुलर पढ़ोगे ना तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर आप एग्ज़ाम अगर फाइट करना चाहते हो एक नाइट में तो फिर तो वही होगा, चाहे आप बारह पढ़ो या चौबीस घंटे पढ़ो, एक नाइट में तो फिर कोई पास होने वाली नहीं है। ठीक है, तो अच्छे से पढ़ो, बस रेगुलर पढ़ो, जितना भी पढ़ रहे हो, चार से छः घंटे पढ़ लो, छः से आठ घंटे पढ़ लो। ठीक है, जितना भी आपका मन करता है उतना पढ़ लो। सुबह पढ़ लीजिए मान लीजिए दो घंटे, दो घंटे दिन में पढ़ लीजिए, दो घंटे शाम को पढ़ लीजिए, बस इनफ है। बस रेगुलर रखना, कंटिन्यूसली आपको पढ़ना है। ठीक है, बिल्कुल ब्रेक नहीं करना है, इसलिए यहाँ पर क्लासेस चला रहे हैं ताकि आपको जो भी याद है वो भूले नहीं। ठीक है, याद आपको है कि ये किसे में क्रिया की जाती है, लेकिन कुछ यहाँ पर स्टूडेंट है जिनको तो ये भी पता नहीं है कि अब कौन सी क्रिया है, ये इसमें किया क्या जाता है। अगर आपको कल को मान लीजिए डेफिनेशन अगर पूछ लेगा कि स्टेकिंग किसे कहते हैं बताइए, तो आप क्या बताओगे? तो इसलिए आपको पता होना चाहिए कि स्टेकिंग किसे कहते हैं या फिर पैगिंग किसे कहते हैं, क्यूरिंग किसे कहते हैं, अंधी गुड़ाई किसे कहते हैं, सबका पता आपको होना चाहिए। क्योंकि आजकल क्वेश्चन की थोड़ी सी लैंग्वेज चेंज करते हैं, बाकी क्वेश्चन वही रहता है। ठीक है, तो डेफिनेशन आपको पता होनी चाहिए और ये किसमें होती है ये दोनों आपको पता होना चाहिए। ठीक है, तो चलते हैं वापस क्लास की ओर। तो हम बात कर रहे हैं पेगिंग। तो पेगिंग एक सीधी सी टर्म है, याद रखिएगा, मूंगफली से संबंधित है। तो मूंगफली का आना आप ऐसे मान सकते हो, मूंगफली की जो छोटी छोटी जो पोड बनते हैं ना, इनको क्या बोलते हैं, पेग बोलते हैं। और इन पेग आने की क्रिया को ही हम क्या बोलते हैं, पेगिंग क्रिया बोलते हैं। दोबारा से देख लीजिए कि मूंगफली के जो छोटे छोटे या फिर कच्ची मूंगफली होती है ना, उनको हम बोलते हैं पेग। ठीक है, तो कच्ची मूंगफली है, इनकी आने की क्रिया इन पेगों के बनने की क्रिया ही क्या कहलाती है? पेगिंग कहलाती है। तो किस, किससे संबंधित है? मूंगफली से संबंधित है ऑफिशियली, ठीक है। चलिए नेक्स्ट की यहाँ पर बात करेंगे स्टेकिंग किसे कहते हैं। तो याद रखिए सबसे पहले स्टेकिंग है ये टमाटर में अपनाई जाती है और टमाटर भी याद रखिएगा दो प्रकार की होती है। इसकी जो लताई होती है, जो बेलें होती है, दो प्रकार की होती है। एक बेले तो क्या होती है याद रखिए लिमिट टाइम तक बढ़ती है और फिर ख़त्म हो जाती है। लेकिन एक टाइप की ऐसे भी होती है याद रखिए जो आउट ऑफ लिमिट है, मतलब उसकी कोई लिमिट ही नहीं है, वो बढ़ती जाएगी तो बढ़ती ही जाएगी, ठीक है, मतलब उसका कोई कंट्रोल नहीं है। और इस विधि का जो सेकंड वाली है जिसका लिमिट नहीं है बढ़ने की, तो इस विधि को कहाँ पर अपनाया जाता है? ग्रीन हाउस पद्धति में, ठीक है। जो ग्रीन हाउस है वहाँ पर क्या होते हैं, बड़े बड़े फार्म होते हैं, वहाँ पर इनको यूज़ किया जाता है ताकि याद रखिएगा वो लंबे समय तक चलते रहे और जो भी टमाटर उनको लगातार मिलते रहे, ठीक है। तो वहाँ पर इसका यूज़ किया जाता है। तो ये जो लगातार जो इनकी लताई बढ़ती रहती है तो उनके लिए याद रखिए स्टेकिंग की क्रिया की जाती है। अब स्टेकिंग क्या होती है याद रखिएगा, तो स्टेकिंग होती है कि मान लीजिए अगर कोई पेड़ की ज़्यादा लंबी अगर लताई लग रही है, फिर उसकी टहनियाँ ज़्यादा लग रही है, तो उससे क्या होगा, वो गिरने लगेगा पौधा। इसलिए याद रखिए इसको गिरने से बचाने के लिए जो क्रिया की जाती है, यहाँ पर हम क्या करते हैं, जैसे कि मान लीजिए कोई लकड़ी का सहारा हम दे देते हैं या फिर बांस की लकड़ी का कोई सहारा हम यहाँ पर दे देते हैं, तो इस क्रिया को ही हम क्या कहते हैं याद रखिए स्टेकिंग कहते हैं। स्टेकिंग का हिंदी अर्थ भी क्या है, सहारा देना है, तो आसानी से आपको पता होना चाहिए स्टेकिंग क्या होती है याद रखिएगा, ताकि पौधा गिरे नहीं या फिर उसकी लताई है वो गिरे नहीं, इसके लिए हम क्या करते हैं उसके याद रखिएगा सहारा दे देते हैं, उन लताओं को सहारा देते हैं, किसी भी सहायता से दे सकते हैं, जैसे कि मान लीजिए कोई वायर है, कोई तार है, ठीक है, उसकी सहायता से हम दे सकते हैं, कोई रस्सी है, किसी की सहायता से अगर हम दे रहे हैं ना सहारा, तो उसको हम बोलेंगे स्टेकिंग। और मोस्ट पॉपुलर ये किसमें है, जो ग्रीन हाउस में यूज़ किया जाता है, जो टोमेटो, उसके लिए इसका प्रयोग किया जाता है। क्लियर। चलिए नेक्स्ट पॉइंट के यहाँ पर बात करेंगे कि डेपो क्या है। ये क्वेश्चन वैसे पूछा गया है कि डेपो है क्या। आप तो ये तो पढ़ते हो कि डेपो का संबंध धान से संबंधित है, ठीक है, डेपो के जो विधि है ये है क्या, आपको ये पता है वैसे तो होगा, लेकिन याद रखना अगर आपको पूछ ले कि डेपो क्या है तो ये एक नर्सरी विधि है, नर्सरी की विधि है, या फिर आप मान सकते हो पौध लगाने की एक विधि है। क्या है ये? पौध लगाने की, सॉरी, पौध तैयार करने की एक विधि है। क्या है ये? एक पौध तैयार करने की एक विधि है, ठीक है। जैसे कि हम नर्सरी में पौधे तैयार करते हैं ना, तो ये नर्सरी की एक विधि है, ठीक है, याद रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बात करेंगे जिनिंग, जिसे हम गिनिंग भी बोल देते हैं, कोई स्टूडेंट गिनिंग बोलते हैं या फिर जिनिंग बोलते हैं, ठीक है। तो इसका संबंध किससे है, यहाँ पर समझाने वाली कोई बात है नहीं, कपास के इससे संबंधित है, ठीक है। वैसे याद रखना जिनिंग में होता क्या है, ये होता है कपास का जो बिनोला रहता है ना, आपने देखा होगा इसकी बोल होती है या फिर पोड जिसे हम बोलते हैं, तो इसका क्या होता है, रेशा अंदर रहता है, ठीक है, रेशा हल्का सा अंदर रहता है और बाहर इसका एक कवच होता है, हार्ड लेयर होती है। तो इस हार्ड लेयर को और जो ये रेशा है अंदर का, इसको अलग करना ही क्या कहलाता है, याद रखिएगा, जिनिंग कहलाता है। क्या कहलाता है, जिनिंग कहलाता है या गिनिंग कहलाता है, ठीक है। तो इसका संबंध किससे है, कपास से है, ठीक है। अगर आपको विधि याद है ना तो आप आसानी से पता लगा सकते हो कि इसका संबंध किससे है। नेक्स्ट इसे यहाँ पर बात करूंगा कि अर्थिंग अप किसे कहते हैं। तो अर्थिंग अप का संबंध है, याद रखिएगा, ये आलू से है। अब याद रखिएगा जैसे कि हमने पढ़ा था ब्लाइंड होइंग का संबंध भी अलग अलग क्रॉप से हो सकता है, ठीक है। उसी प्रकार से याद रखिए अर्थिंग अप का भी संबंध अलग अलग से फसल से हो सकता है। ये कोई परमानेंटली नहीं है कि केवल ये आलू में ही अपनाई जाती है, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। अर्थिंग अप याद रखिए एक ऐसी क्रिया है कि मान लीजिए, वैसे ही इसका प्रयोग भी याद रखिए कंद वाली फसलों में ही किया जाता है। इसका हम डिस्कशन बात करें, मतलब कैसे समझेंगे इसको, तो कंद वाली फसलें वो होती है, याद रखिएगा, जैसे कि आलू तो आप सभी देखते हो, ठीक है। तो आलू क्या होता है, मान लीजिए ये आलू आ रहा है यहाँ पर, हल्का सा समझने की कोशिश करना कि जैसे कि मान लीजिए आलू ये यहाँ पर लग रहा है नीचे साइड, ठीक है। तो ये कभी कभी क्या होता है, ऐसी स्थिति आ जाती है कि यहाँ से मिट्टी हट जाती है, यहाँ से क्या हो जाता है, मिट्टी उड़ जाती है या फिर हट जाती है, तो ये कंद क्या होता है, नीचे से ऊपर साइड आता है और दिखने लगता है, मतलब हल्का सा कंद बाहर की साइड निकल आता है, ज़मीन से बाहर की साइड निकल आता है। तो अगर ऐसा कंडीशन होती है कि वो कंद हमें दिखाई देने लग रहा है या फिर उससे मिट्टी हट गई है, तो ऐसी कंडीशन में हम क्या करेंगे, याद रखिएगा, उसके ऊपर हम क्या करेंगे, वापस मिट्टी चढ़ा देंगे। क्या करेंगे, वापस इस पर हम मिट्टी चढ़ाएंगे। तो इस मिट्टी चढ़ाने की क्रिया को ही हम क्या कहते हैं, याद रखिएगा, अर्थिंग अप कहते हैं। क्या कहते हैं, अर्थिंग अप कहते हैं। अर्थिंग अप को ही हिंदी में भी कहते हैं मिट्टी चढ़ाना। क्या बोलते हैं, मिट्टी चढ़ाना। कब चढ़ाते हैं, आपको देखकर पता चल गया है कि कंद जब अगर मान लीजिए उसका कोई किनारा बाहर आ रहा है या फिर पूरा आलू ही अगर बाहर आ रहा है, तो उसे हम क्या करेंगे, वापस उसे क्या करेंगे, मृदा सतह से नीचे वापस कर देंगे, ठीक है। तो इस क्रिया को ही हम क्या कहते हैं, अर्थिंग अप कहते हैं। अगर मान लीजिए हम ऐसा नहीं करते हैं तो इससे भी एक प्रॉब्लम हो जाती है, और आलू में ही होती है ये। बेसिकली आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ऐसी कौन सी प्रॉब्लम होती है, याद रखिएगा कि अगर ये कंद को हम ढके नहीं, खुले में छोड़ दे, ठीक है, तो इससे क्या प्रॉब्लम होगी, तो इससे भाई एक प्रॉब्लम होती है, याद रखिएगा, सूर्य से। अब सूर्य से क्या प्रॉब्लम होती है, तो सूर्य के अगर मान लीजिए इसकी जो रेज आ रही है वो सीधे अगर कंद से टकरा रही है, ठीक है, सीधे अगर यहाँ पर आ रही है, कंद से टकरा रही है, तो इससे क्या होगा, याद रखिएगा, जो आलू का जो ऊपर वाला पोर्शन है, ठीक है, आलू का जो ऊपर वाला पोर्शन है जिस पर ये डायरेक्ट सूर्य की किरणें पड़ रही है, तो ये क्या हो जाएगा, हरा हो जाएगा। क्या हो जाएगा, हरा हो जाएगा। और ये किस वर्णक के कारण होता है, याद रखिए, ये होता है सोलेनिन वर्णक के कारण होता है। किसके कारण होता है, सोलेनिन नामक वर्णक के कारण होता है। अगर ये हरा हो जाता है और ये सोलेनिन वर्णक की अगर ज़्यादा मात्रा हो जाती है तो याद रखिए एक जहर का काम करता है। याद रखना, एक जहर का काम करता है। इसलिए अगर आपको दिखाई दे हरा आलू, ठीक है, मतलब उसका कुछ पोर्शन दिखाई देगा आपको, तो उसको आप हटा दें, ज़्यादा कंजप्शन उसका ना करें, यूज़ ना करें, ठीक है। कुछ टाइम मतलब अगर कुछ हिस्सा है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर पूरा ही मतलब आधा आलू अगर हरा हो चुका है तो उसे आप खराब मान सकते हो, उसे फेंक सकते हो, ठीक है। उसका आप वो मत करना, उसमें वैसे टॉक्सिक सब्सटेंस होता है और वो कौन सा होता है, हानिकारक पदार्थ, वो होता है सोलेनिन। ये क्वेश्चन डायरेक्ट आपको एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। सबसे पहले याद रखिएगा सोलेनिन किस में पाया जाता है, आलू में पाया जाता है। ये कैसे बनता है, जब आलू का कंद जब बाहर आ जाता है, सूर्य की किरणों के संपर्क में ये जब आता है तो वहाँ पर आलू हरा हो जाता है। और हरा किसके कारण होता है, किस वर्णक के कारण होता है, तो ये सोलेनिन नामक वर्णक के कारण होता है। क्लियर पॉइंट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट की यहाँ पर बात करेंगे, डिस्करिंग। तो डिस्करिंग का संबंध किससे होता है, याद रखिए तंबाकू से होता है। सकर्स को हटाना, छोटी सी टर्म याद रखिए सकर्स। सकर्स आप मान सकते हो कि तंबाकू का जो एक छोटा पौधा होता है ना, जैसे कि मान लीजिए ये पूरा तंबाकू लग रहा है, छोटा पौधा होता है वैसे तंबाकू का भी, लेकिन इसके भी जो बोने पौधे निकलते हैं ना यहाँ से, ठीक है, यहाँ से जो पौधे निकलते हैं ना छोटे छोटे, इनको ही हम क्या कहते हैं, सकर्स कहते हैं, ठीक है। इनको हम क्या कहते हैं, सकर्स कहते हैं। तो इन सकर्स को हटाना ताकि हमारा उत्पादन घटे नहीं, इन सकर्स को हटाना ही क्या कहलाता है, डी सकरिंग कहलाता है। याद रखिएगा सकर्स किस में आता है, याद रखिएगा सकर्स का संबंध आलू सॉरी तंबाकू से है। इसके साथ साथ केले में भी ये आपको आसानी से देखने को मिल जाता है। जो केला होता है इसमें भी डी सकरिंग आसानी से की जा सकती है। तो दोनों को याद रखिएगा, तंबाकू और केला दोनों में ही डी सकरिंग क्रिया की जाती है, ठीक है, याद रहेगा। चलिए नेक्स्ट पॉइंट की यहाँ पर बात करेंगे, निपिंग किसे कहते हैं। तो निपिंग सबसे पहले तो किस में की जाती है, चने में की जाती है, काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसको विशेष तौर पर ध्यान रखना। निपिंग होती क्या है, तो निपिंग को भी यहाँ पर समझ लेते हैं। तो निपिंग का संबंध होता है, मान लीजिए ये चने का पौधा है, ठीक है, इसकी पार्श्व शाखा ये है, यहाँ पर इनकी पार्श्व शाखाएं निकलती रहती है, आपको ये पता है। तो अब याद रखिएगा यहाँ पर जो पूरा पौधा है तो इसका ऊपर वाला जो हिस्सा है ना, यहाँ पर जो छोटी छोटी ब्रांचेस लग रही है, इनको हटाना ही क्या कहलाता है। ऊपर वाली जो छोटी छोटी ब्रांचेज होती है ताकि हमारा अच्छा उत्पादन हो, उसके लिए हम क्या कर देते हैं, याद रखिए इसका ऊपर वाला हिस्सा है वहाँ पर छोटी छोटी ब्रांचेज आती है, तो इनको हम क्या कर देते हैं, हटा देते हैं। क्या कर देते हैं, हटा देते हैं, काट देते हैं। या फिर याद रखिए एक तरीके से हम ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं, एक देसी तरीके से भी इसका यूज़ किया जा सकता है, निपिंग क्रिया की जा सकती है। और कैसे कि भेड़ को छोड़ देते हैं, किसमें, खेत में। और याद रखिए आप बिल्कुल कम टाइम में उसको दौड़ाते हुए, मतलब उनको भगाते हुए इसमें से निकालते हैं खेत में से, ताकि वो केवल ऊपर वाला हिस्सा ही खा पाए। आप ऐसे नहीं कि भेड़ को बिल्कुल ही छोड़ दिए तो भेड़ तो बिल्कुल सफाचट कर जाएगी, ऐसा तो कर नहीं सकते, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, याद रखिएगा भेड़ों को मतलब दौड़ाते हुए, ओके, भगाते हुए, ताकि वो कुछ हिस्सा खा पाए और वो ऊपर वाला हिस्सा ही खा पाएंगे शुरू में, इसलिए उनको भगाते हुए निकाल देते हैं खेत से, ताकि ऊपर वाला हिस्सा वो खा जाए। ठीक है, क्योंकि हमारा काम ही है कि ऊपर वाले हिस्से को हम हटा दें ताकि हमारा जो उत्पादन है वो अच्छा बने। ठीक है, तो इस क्रिया को ही हम क्या कहते हैं, याद रखिएगा, निपिंग क्रिया कहते हैं। निपिंग क्रिया किसमें होती है, याद रखिएगा, चने में होती है। क्लियर पॉइंट। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे। अब याद देखिए ये दोनों वैसे एज it is है, टॉपिंग क्रिया तंबाकू में की जाती है और निपिंग क्रिया चने में की जाती है, दोनों क्रिया सेम है। इसमें भी हम क्या कर रहे हैं, याद रखिएगा, ऊपर वाला पोर्शन हटा रहे हैं चने में भी, और तंबाकू में भी हम क्या करते हैं, ऊपर वाला पोर्शन को ही हटाते हैं ताकि हमारा जो उत्पादन है वो अच्छे से बने। ठीक है, चने में नाम देंगे हम निपिंग और तंबाकू में हम नाम देंगे टॉपिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे, रेटिंग किसे कहते हैं या फिर रेटिंग की जो प्रॉब्लम आती है ये किसमें की जाती है। तो रेटिंग याद रखिए जूट से संबंधित है। वैसे रेटिंग याद रखिए जूट में भी की जाती है, अलसी में भी की जाती है, इसका विशेष तौर पर ध्यान रखें कि जूट में भी की जाती है और अलसी में भी की जाती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि लास्ट क्वेश्चन रहेगा और ये क्वेश्चन आपको डायरेक्ट पूछा गया था अभी। तो ये जो समस्या होती है याद रखिए ये होती है नींबू वर्गीय फलों में। नींबू वर्गीय में क्या आता है याद रखिए, जैसे कि संतरा है आपका, नींबू है आपका, किन्नू है आपका, ठीक है, तो ये सभी क्या होती है याद रखिए नींबू वर्गीय फलों में आती है। और इनमें क्या होती है, ग्रेनुलेशन या डीग्रेनिंग की प्रॉब्लम होती है। तो I think आपको आज की क्लास अच्छी लगी होगी। अगर आपको क्लास अच्छी लगी है तो एक लाइक कर देना और शेयर ज़रूर आपको करना है। ठीक है, शेयर आपको ज़रूर करना है ताकि जितने भी यहाँ पर agriculture के स्टूडेंट हैं वो भी इस टॉपिक को अच्छे से कवर कर पाए, क्योंकि I think मैंने आपको हर एक पॉइंट के बारे में डिटेल से बताया है और वो आपको अच्छे से याद हो गया होगा अगर आपने ट्वेंटी मिनट की अगर ये क्लास अच्छे से ली होगी तो। ठीक है, तो क्लास पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर ज़रूर आपको करना है और मिलता है नेक्स्ट क्लास के साथ। जब तक ले अच्छे से रहिए।